काफ़ी सारे ऐसे यंगस्टर्स हैं जिन्होंने मुझे क्वेश्चन पूछा कि सर हमें रनिंग करते हुए शिन पेन बहुत ज़्यादा हो रही है, कई बार तो हम चल भी नहीं पा रहे हैं, कई लोगों को स्ट्रेस फ्रैक्चर डेवलप हो गया। और ये सिर्फ रनिंग में ही नहीं, बहुत सारे एथलीट्स वगैरह जो होते हैं, बहुत सारे नोविसेस जो स्पोर्ट्स में स्टार्टिंग में एंगेज होते हैं, उन सब में होता है। तो उनका क्वेश्चन आया कि सर आप शिन पेन के ऊपर वीडियो बनाइए, बताइए हमें शिन पेन क्या और इसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम शिन पेन या शिन स्प्लिंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे कंसाइज में, और मैं आपको प्रैक्टिकल सोल्यूशन बताऊंगा कि शिन पेन को ठीक करने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं और क्यों इसमें कोई मैजिकल चीज़ नहीं होती है। अगर हम अपनी लोअर लेग को लेते हैं तो हमारे एंकल और नी के बीच में दो बोन्स आती हैं, एक है टिबिया और एक है फिबुला। जो आपकी टिबिया बोन होती है उसका जो आगे वाला एंटीरियर हिस्सा होता है उसे हम शिन कहते हैं, और जब यहां पर पेन, स्वेलिंग या इन्फ्लेमेशन होती है तो उसको हम शिन पेन या शिन स्प्लिंट्स कहते हैं। जो शिन पेन होती है वो एथलीट्स वगैरह में बहुत कॉमन है, और जैसे मैंने बताया कि जो नोविसेस हैं जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं ट्रेनिंग, उनमें ये बहुत कॉमनली देखी जाती है। जो शिन पेन या शिन स्प्लिंट्स का मेडिकल टर्म है वो है M T S S, medial tibial stress syndrome. जैसे मैंने बताया कि रनिंग में सबसे ज़्यादा कॉमनली ये देखा जाता है, तो जो एथलीट्स वगैरह होते हैं, ट्रैक एंड फील्ड एथलीट्स होते हैं, उनमें ये बहुत ज़्यादा कॉमनली देखा जाता है। उसके अलावा स्पोर्ट्स जैसे कि बास्केटबॉल, फुटबॉल, हॉकी और ऐसे और भी स्पोर्ट्स हैं जहां पर शिन पेन की प्रॉब्लम काफ़ी कॉमन है। इसके अलावा जो मिलिट्री रिक्रूट्स होते हैं, जो मिलिट्री ट्रेनिंग है, उसमें शिन पेन बहुत कॉमन है। मुझे याद है कि जब मैं एनडीए ट्रेनिंग कर रहा था तो मेरे बहुत सारे कोर्समेट्स को शिन पेन की बहुत प्रॉब्लम होती थी। मेरे को प्रॉब्लम इसलिए नहीं थी क्योंकि मुझे ये प्रॉब्लम ऑलरेडी एनडीए से पहले जब मैं एथलेटिक्स करता था और ट्रैक एंड फील्ड में मुझे ये बहुत एक्सट्रीम प्रॉब्लम हो चुकी थी। स्पेशली उन लोगों ने जिन्होंने इनिशियली रनिंग शुरू करी, वो भी एक्सेसिव रनिंग, तो उनको शिन पेन की बहुत प्रॉब्लम हुई। इसके अलावा डांसर्स वगैरह जो होते हैं उनमें भी ये प्रॉब्लम बहुत देखी जाती है। जब किसी इंडिविजुअल को शिन पेन की प्रॉब्लम होती है तो बहुत लाइट वॉकिंग या लाइट रनिंग से ही ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, और ये प्रॉब्लम कईयों को माइल्ड होती है और कईयों को बहुत एक्सट्रीम होती है। ऐसा माना जाता है जनरली जो शिन स्प्लिंट्स की प्रॉब्लम है ये ओवर यूज इंजरीज की वजह से होती है, यानी इनिशियल स्टेजेस में जब आप किसी भी ऐसे स्पोर्ट में इन्वॉल्व होते हैं जहाँ पे रनिंग बहुत ज़्यादा है, जहाँ पे आपका फुटफॉल बहुत ज़्यादा कंटिन्यूसली हो रहा है, हार्ड फुटफॉल हो रहा है, लंबे समय तक आप फुटफॉल कर रहे हैं, रनिंग वगैरह कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपकी जो शिन होती है, जो आपका टीबिया होता है, उसके अंदर माइक्रो फ्रैक्चर्स या माइन्यूट क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। विद प्रॉपर रेस्ट वगैरह ये चीज़ें हील हो जाती हैं, लेकिन अगर ये हील नहीं होती तो फिर इसमें स्ट्रेस फ्रैक्चर भी डेवलप हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी इंडिविजुअल को शिन पेन हो रहा है और फिर भी वो रेस्ट नहीं कर रहा, उसको पुश करे जा रहा है, तो वहाँ पे स्ट्रेस फ्रैक्चर बहुत कॉमनली होता है। और मैंने बताया कि जब मैं मिलिट्री ट्रेनिंग में था तो मेरे बहुत सारे कोर्समेट्स जो थे उनमें से बहुत लोगों को स्ट्रेस फ्रैक्चर का प्रॉब्लम हुआ था। शिन पेन या शिन स्प्लिंट्स होने के बहुत सारे कॉजेज हैं। फॉर एग्जाम्पल, फीमेल्स में शिन पेन मेल के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है। अगर किसी को प्रीवियसली शिन पेन की प्रॉब्लम हुई है, कोई लेग इंजरी हुई है, तो उनको ये प्रॉब्लम दोबारा होने के चांसेस ज़्यादा हैं। और स्पेशली तब जब आपने ट्रेनिंग से एक ब्रेक दे दिया और दोबारा आप ट्रेनिंग में री एंटर कर रहे हैं। जो लोग ओवरवेट हैं या ओबीस हैं उनमें शिन पेन ज़्यादा डेवलप होती है, जल्दी डेवलप होती है। अगर आपका प्रोनेटेड फुट है, आप फ्लैट फीट हैं, उनमें यह प्रॉब्लम बहुत देखी जाती है। उसके अलावा अगर आपकी quadricep muscles, calf muscles, hamstring muscles weak हैं, आपकी रनिंग की टेक्निक खराब है, आप गलत तरीके से दौड़ रहे हैं। और इसका कॉमन एग्जांपल अगर आप जिम्स में देखें, ट्रेडमिल पे बहुत सारे लोग बहुत ही गलत तरीके से रन कर रहे होते हैं। वो लिटरली स्लैप कर रहे होते हैं ट्रेडमिल की बेल्ट को, ऐसे भागते हैं और बहुत तेज आवाज आती है उनके फुट की। This is a wrong way, उनकी रनिंग टेक्निक गलत है और फिर यहाँ पे उनको शिन पेन की प्रॉब्लम आती है। तो एक और ये भी क्वेश्चन है कि कई लोगों को लगता है कि ट्रेडमिल पे भागने से शिन पेन नहीं होगा। 100% रॉन्ग इन्फॉर्मेशन। इस पे स्टडीज ऑलरेडी हो चुकी है, उसमें यही बताया गया कि ट्रेडमिल पे भागने से भी आपके शिन पेन के उतने ही चांसेस हैं जितना किसी और सरफेस पे भागने के। इसके अलावा अगर कोई इंडिविजुअल बहुत ज़्यादा डाउन हिल रनिंग कर रहा है, इनिशियल स्टेजेस में ही कोई इंडिविजुअल बहुत ज़्यादा हार्ड रोड या कंक्रीट पे भाग रहा है, या फिर उन स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व है जहां पे फास्ट रनिंग में एकदम स्टॉप होना पड़ता है, फॉर एग्जांपल बास्केटबॉल हुआ या सॉकर हुआ या टेनिस हुआ, इन सारे स्पोर्ट्स में आप देखेंगे कि सडनली आप एक्सेलरेट करते हैं और सडनली स्टॉप करते हैं, तो यहाँ पर भी आपकी शिन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर आता है। चलिए, जिन लोगों को शिन पेन होता है उनको वार्म अप करने के बाद पेन की सेंसेशन काफ़ी कम हो जाती है, लेकिन कुछ समय के बाद जैसे वो वर्कआउट करते हैं तो बीच में फिर पेन उनको शुरू हो जाता है। उसके अलावा अगर आपकी रनिंग में हील स्ट्राइक है, आप हील पे भाग रहे हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्राइक कर रहे हैं तेज़, आप बहुत ज़्यादा हॉपिंग और जंपिंग कर रहे हैं शिन पेन के साथ, तो ये प्रॉब्लम और बढ़ सकती है। अब क्वेश्चन आता है कि अगर हमें शिन पेन हो रहा है तो हमें क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहली चीज़ रेस्ट है, और ये कोई ईगो पे लेने वाली बात नहीं है या इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर आप शिन पेन के समय रेस्ट नहीं लेंगे तो फिर आगे जैसे मैंने बताया स्ट्रेस फ्रैक्चर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और एक और चीज़ आप कॉमनली ऑब्जर्व करिए कि जिन लोगों को शिन पेन हो रहा होता है, अगर वो अपनी will power के थ्रू कि नहीं मेरे को तो वर्कआउट करना मैं करूँगा, तो उसमें क्या होता है उनके जो स्टेप्स होते हैं वो गलत पड़ रहे होते हैं, क्योंकि वो लंगड़ाने लगते हैं और वहां पे ये चांसेस फ्रैक्चर के और ज़्यादा डेवलप हो जाते हैं। इसलिए अगर आपको शिन पेन की प्रॉब्लम है तो आपको एक्टिव रेस्ट लेना बहुत ज़रूरी है। एक्टिव रेस्ट का मतलब होता है आपको बेड रिडन नहीं होना है, आप नॉर्मल एक्टिविटी कर सकते हैं, आप वॉक वगैरह कर सकते हैं, लाइट एक्सरसाइज कर सकते हैं, जिम में वर्कआउट्स कर सकते हैं, वेट ट्रेनिंग वगैरह बिल्कुल कर सकते हैं प्रॉपर। लेकिन जहां पे आपका स्पोर्ट इन्वॉल्व है, एक्सेसिव रनिंग है, उसको आपको कुछ समय के लिए रोकना पड़ेगा। जनरली अराउंड टू वीक्स का समय लगता है आपको रिकवर करने में। उसके बाद आप एकदम शुरू नहीं कर सकते, उसके बाद भी आप लाइट एक्टिविटी से स्टेप बाय स्टेप इंक्रीज करते हैं अगले तीन से चार हफ्ते में, फिर आप अपनी प्रॉपर इंटेंसिटी पे पहुंचते हैं। अब इसमें यह भी क्वेश्चन आता है कि क्या हमें आइस पैक लगाना चाहिए या हीट लगानी चाहिए।
और यहाँ पर मैंने एक वीडियो बनाया था ऑलरेडी, उसमें मैंने आपको समझाया था कि जिस इंडिविजुअल ने, जिस डॉक्टर ने, साइंटिस्ट ने कंसेप्ट दिया था राइस का, रेस्ट आइस कंप्रेशन एलिवेशन, उसमें उन्होंने अराउंड 2013 या 14 में ही ये स्टेटमेंट दी थी कि आइसिंग के केस में मैं गलत था। आइसिंग बिल्कुल करनी होती है, इसलिए अगर आपको शिन पेन और आपको स्वेलिंग वगैरह हो रही है तो आपको आइस लगानी बहुत ज़रूरी है, उससे आपकी स्वेलिंग रिड्यूस होती है। लेकिन अगर स्वेलिंग इशू नहीं है तो फिर हीट अप्लाई होती है। इसलिए उन्होंने भी ये कहा था कि इनिशियल अगर किसी को इंजरी होती है तो कुछ समय के लिए आप आइसिंग कर सकते हैं, इनिशियल एक दो घंटे बहुत है, उसके बाद आप हीट अप्लाई करिए। इसलिए अगर आपको स्वेलिंग है तो आइस लगाइए, लेकिन अगर स्वेलिंग इशू नहीं है तो आप हीट अप्लाई करिए। इसके अलावा कुछ कंप्रेशन स्लीव्स वगैरह आपने देखा होगा मार्केट में आती हैं, वो भी आप बांध सकते हैं, उससे वो जगह वार्म रहती है और उससे वो कंप्रेस्ड रहती है। तो जो रेस्ट आइस कंप्रेशन जो कंसेप्ट है वो यहाँ यूज़ होता है। अगर पेन ज़्यादा है तो आप एलिवेटेड उसको रख सकते हैं सोते हुए, पूरे दिन रखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि रेस्ट वाला जो पार्ट है आर आता है वो एक्टिव रेस्ट है। तो रात को जब आप सो रहे हैं तो अपने फीट को एलिवेटेड रखिए, उस पर स्लीव पहन लीजिए, कंप्रेशन स्लीव, और उस पर कुछ हीट अप्लाई कर लीजिए, अपने कोई हीट बाम वगैरह उस पर अप्लाई कर लीजिए, तो वो आपको बेटर इफेक्ट देगा। ऑल्सो अगर पेन बहुत ज़्यादा है तो फिर डॉक्टर्स जो हैं वो आपको पेन किलर्स भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और इस केस में minor amount of pain killers लेने में कोई हर्ज नहीं है। क्वेश्चन ये आता है कि शिन पेन को प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करें। देखिए, मैक्सिमम लोग जो इस तरह के स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व हैं उनको शिन पेन कभी ना कभी होगा, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। लेकिन इसको प्रिवेंट करने का जो सबसे बेसिक तरीके हैं उसमें सबसे पहला आता है कि जब भी आप कोई भी एक्टिविटी करें तो उसकी इंटेंसिटी को gradually step by step increase करें। वर्कआउट से पहले प्रॉपरली अपने को वार्म अप करें, और वार्म अप जो है वो डिफरेंट स्पोर्ट्स में या डिफरेंट एक्टिविटीज में डिफरेंट तरीके से होता है। इसके साथ जैसे हमने देखा स्ट्रेचिंग जो है आपकी लोअर बॉडी की वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑल्सो हमने देखा कि जो वीकनेस होती है मसल्स में उसकी वजह से शिन पेन के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, इसलिए मेक श्योर कि आप वेट ट्रेनिंग या स्ट्रेंथ ट्रेनिंग लोअर बॉडी की प्रॉपरली करें। अगर आप अभी वर्कआउट स्टार्ट कर रहे हैं तो बहुत हार्ड सरफेस के ऊपर रनिंग को अवॉइड करें। मेक श्योर जो आपके फुटवेयर है वो प्रॉपर है। बहुत ज़्यादा पतले या हार्ड शूज़ या बहुत ज़्यादा ओवर कुशन शूज़ भी अवॉइड करिए। नॉर्मल कुशन शूज़ जो रनिंग वगैरह के लिए यूज़ होते हैं उसे आप यूज़ कर सकते हैं। ऑल्सो जो बेयरफुट ट्रेनिंग होती है, कईयों ने पूछा कि लोग बेयरफुट ट्रेन करते हैं। देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि इसमें दो केसेस आते हैं। बेयरफुट ट्रेनिंग बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन या तो कोई इंडिविजुअल बचपन से ही बेयरफुट ट्रेन कर रहा है, बहुत सारे ऐसे ट्राइब्स वगैरह होते हैं जहाँ पे लोग बेयरफुट होते हैं, या फिर कोई इंडिविजुअल शॉर्ट से बेयरफुट यानी शूज से वो बेयरफुट पे आता है तो उसको स्पेशल एडवाइस करा जाता है कि ये प्रोसेस बहुत ही ग्रेजुअल प्रोसेस है। ऐसा नहीं है कि एक दिन आप जो है रनिंग कर रहे हैं शूज से सालों से सडनली उतार के आप बेयरफुट रनिंग शुरू कर दें। जिन एक्सपीरियंस एथलीट्स ने भी ये गलती करी है उनमें भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हुई है शिन पेन की।
इसीलिए अगर आप बेयरफुट रनिंग करना चाहते हैं तो भी it is a gradual process, ताकि आप उसमें भी धीरे धीरे इंटेंसिटी को इंक्रीज करें और अपनी फीट को, अपनी बॉडी को अडेप्ट करने का टाइम दें बेयरफुट से। क्रॉस ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रॉस ट्रेनिंग का सिंपल मतलब होता है कि अगर आप किसी भी प्रोफेशनल एथलीट को ऑब्जर्व करेंगे तो उनके जो कोचेज होते हैं वो हमेशा उनको अपने स्पोर्ट ही नहीं कराते रहते, उनको डिफरेंट स्पोर्ट्स में एंगेज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब मैं ट्रैक एंड फील्ड करता था तो मेरे कोच थे, वो हफ्ते में एक आध दिन कभी हमें फुटबॉल खिलाते थे, कभी हम वॉलीबॉल खेलते थे, कभी हम स्विमिंग करते थे, कभी हमारा कोई और एक्टिविटी होती थी। वो इसलिए थी क्योंकि इससे जो इंजरी के ओवर यूज इंजरी के चांसेस हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं। I hope shin pain के ऊपर जो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी वो आपको मिल गई होगी। अगर आपको और कोई डाउट है या आप कोई इन्फॉर्मेशन इसमें ऐड करना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए। और ऐसे बहुत सारे अमेजिंग वीडियोस के लिए देखते रहिए we are stupid.